सबसे पहले गाइस आप यहाँ पे साइड में प्रूफ देख लीजिए कि मुझे यहाँ पे जो Amazon Pay Later की लिमिट मिली है वो पच्चीस हजार रुपए की मिली है। जैसा कि आपको पता है कि अभी यहाँ पे अमेजन का सेल स्टार्ट हो चुका है और इस सेल में आपको कोई सामान खरीदना है लेकिन आपके पास पैसे नहीं है, तो ऐसे में आप Amazon Pay Later जो है उसको Activate कर सकते हैं और इसमें जो आपको लिमिट मिलेगी उस लिमिट से आप कोई भी ईएमआई पे सामान खरीद सकते हैं। आप जो भी सामान खरीदेंगे अगर आप चाहें तो उसका एक बार में भी पेमेंट कर सकते हैं नेक्स्ट मंथ में, या फिर अगर आप चाहें तो उसको ईएमआई में भी यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं और ईएमआई में कन्वर्ट करके हर महीने उसका पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो Amazon Pay Later का लिमिट मिलता है ये आपके सिबिल के ऊपर डिपेंड करता है। आप जरूरी नहीं कि आपको भी पच्चीस हजार का ही लिमिट मिले, जैसा आपका सिबिल होगा उसी हिसाब से आपको यहाँ पर Amazon Pay Later का लिमिट मिलेगा। यहाँ पर मैक्सिमम आपको साठ हजार रुपए तक का लिमिट मिल सकता है और कम से कम दो हजार रुपए का, ठीक है। और ये जो लिमिट आपको मिलेगा इस लिमिट से अगर आप चाहें तो मोबाइल रिचार्ज, डीटीएच रिचार्ज या फिर कोई भी यहाँ पे बिल पेमेंट्स करना चाहते हैं तो बिल भी पे आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको Amazon Pay Later को Activate करने का step by step full process बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
Amazon Pay Later activate करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे जो अमेज़न एप्लीकेशन है उसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको इसका डैशबोर्ड देखने को मिलता है। अब यहाँ पे देखेंगे तो अमेज़न पे का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिंपली आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो अगर आपका Amazon Pay Later activate होगा तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल मेरा यहाँ पे Amazon Pay Later अभी Activate नहीं है, इसलिए देखेंगे तो यहाँ पर Amazon Pay Later का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो इसको Activate कैसे करेंगे, तो Activate करने के लिए यहाँ पर आप इसको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट का। नीचे यहाँ पे देखिए आपको एक अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली आप यहाँ पर अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अकाउंट के ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा payment options का। तो इसमें देखेंगे कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा Amazon Pay Later का। तो सिंपली आप यहाँ पर Amazon Pay Later के ऑप्शंस पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो Amazon Pay Later वाला पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे बता रहा है कि इंस्टेंट आप यहाँ पे साठ हज़ार रुपये तक का क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं, मतलब साठ हज़ार तक आपको यहाँ पे लिमिट मिल सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि आप कोई भी यहाँ पर Amazon Pay Later से शॉपिंग कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज या गैस बुकिंग, ये सब आप इसे पे लेटर से कर सकते हैं और अगले महीने यहाँ पर इसका बिल पे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके सिबिल के ऊपर डिपेंड करेगा, जैसा आपका सिबिल स्कोर होगा उसी हिसाब से आपको लिमिट मिलती है। देखेंगे तो नो हिडन चार्ज, मतलब कोई भी इसका हिडन फीस नहीं है। फास्ट एंड यहाँ पे इजी इसका वन क्लिक में पेमेंट हो जाता है, ठीक है। अब इसको Activate करने के लिए चेक your eligibility का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको अपना क्रेडिट स्कोर सबसे पहले चेक करना होगा, जिसके लिए आपको कुछ अपनी पर्सनल डिटेल्स देनी पड़ती हैं। सबसे पहले यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम डालेंगे। ध्यान ये दीजिएगा कि जो भी आपके पैन कार्ड पर आपका नाम है सेम वही नाम आप यहाँ पे डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर ईमेल आईडी डालेंगे, नीचे यहाँ पे अपने पैन कार्ड का नंबर डालेंगे, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पूछ रहा है तो यहाँ पे डे मंथ और ईयर यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक टर्म एंड कंडीशंस मिलेगा, इसको टिक करेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आपका सिबिल स्कोर होगा यहाँ पे बता देगा, जैसे कि यहाँ पे हमारा सिबिल स्कोर आ चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आप थोड़ा सा यहाँ पे वेट करेंगे और स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो वही बता रहा है इंस्टेंट क्रेडिट यहाँ पे साठ हज़ार, वही सब बता रहा है, कोई हिडन फीस नहीं है। बस नीचे देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलेगा साइन अप इन साठ सेकेंड, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप फिर से यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा। बस यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम लास्ट नेम डालेंगे और उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपका पैन कार्ड का नंबर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, टर्म एंड कंडीशंस को टिक करेंगे और एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखेंगे तो जो भी आपकी डिटेल्स वो यहाँ पे वेरीफाई की जा रही है। यहाँ पे तीन स्टेप में यहाँ पे वेरिफिकेशन होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना होगा, आपको बिल्कुल भी पेज को क्लोज या बैक नहीं करना है। तो यहाँ पे हम वेट करते हैं, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो केवाईसी के लिए आ जाएगा, जिसके लिए कि आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डालना होगा। उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, तो उसको डाल के वेरीफाई करना होगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड का नंबर डालेंगे और उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पे डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे नीचे कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देखें तो फिर से ये यहाँ पे तीन प्रोसेस को कंप्लीट कर रहा है, डिटेल्स को वेरीफाई कर रहा है और उसके बाद आप जितना भी यहाँ पे मतलब लिमिट के लिए एलिजिबल होंगे उतना आपको लिमिट यहाँ पे ये बता देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए थोड़ा सा वेट करते हो। फाइनली देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस और फाइनली गाइस मुझे यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये Amazon Pay Later की लिमिट मिल चुकी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि आपको भी पच्चीस हज़ार की लिमिट मिले, हो सकता है फर्स्ट टाइम आपको दो हज़ार रुपये की भी लिमिट मिल सकती है, ठीक है, या फिर दस हज़ार की भी मिल सकती है या फिर चालीस हज़ार की भी मिल सकती है। ये आपके प्रोफाइल और सिबिल के ऊपर डिपेंड करेगा, जैसा होगा उस हिसाब से यहाँ पे लिमिट मिलेगी। फिलहाल मुझे यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये की लिमिट यहाँ पे मिल चुकी है। अब आपको कुछ नहीं करना, नीचे यहाँ पे देखेंगे तो एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो your Amazon Pay Later has been successful register redirecting to Amazon, मतलब हमारा Amazon Pay Later यहाँ पे सक्सेसफुल रजिस्टर हो चुका है। आप बिल्कुल भी यहाँ पे एप्लीकेशंस को क्लोज या बैक नहीं करिएगा, आप ऑटोमेटिक अमेजोन एप्लीकेशन में रीडायरेक्ट कर दिए जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा वेट करेंगे और फाइनली यहाँ पे हम अमेजोन के एप्लीकेशन पर आ चुके हैं और फिर से यहाँ पे अमेजोन पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो अब यहाँ पे ऊपर आपको Amazon Pay Later वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है और इसमें देख सकते हैं पच्चीस हज़ार रुपये की हमको लिमिट यहाँ पे मिली हुई है, यहाँ पे हमको दिखा रहा है, ठीक है। अब इसका आप इस्तेमाल कैसे करेंगे तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे एक बार। क्लिक करने के बाद देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपकी लिमिट होगी बता रहा है, जैसे कि टोटल जो अप्रूव क्रेडिट हमारा पच्चीस हज़ार का हुआ है, अवेलेबल मतलब कितना बचा हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं, यूज कितना आप करेंगे आप यहाँ पे बताया। मतलब अगर आपको पच्चीस हज़ार की लिमिट मिली है, अगर आप यहाँ पे दस हज़ार यूज़ कर लेंगे तो ऊपर वाले में दस हज़ार आपको दिखाएगा और यहाँ पे आपको कितना है कितना बचा सब आपको दिखा देगा। अगर मान लीजिए आप यहाँ पे कोई भी सामान खरीदते हैं और उसके अगले महीने आपको रीपेमेंट करना होगा तीन से चार तारीख के बीच में, तो रीपेमेंट कैसे करेंगे तो उसके लिए यहाँ पे देखेंगे आपको मेक पेमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, यहीं पे क्लिक करके आप जो भी लिमिट यूज़ किए रहेंगे उसका आप रीपेमेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे Amazon Pay Later activate कर सकते हैं। सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।